Good morning friends, my name is Raj and you are watching your favourite channel Raj Technical Analysis. आज का डेट 13 मार्च 2022। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू करेंगे वो है रिलायंस, क्या करना चाहिए शेयर पे बात करेंगे कोल इंडिया, जहां पे मेरे सारे सब्सक्राइबर प्रॉफिट में हैं और अभी इस बार चार्ट खोल के ज़रूर कैंडल गेस कीजिए। और कोल इंडिया का अगर आपको याद होगा जब मैं लास्ट टाइम लाइव आया था 146.45 के रेंज पे था, मेरे एक सब्सक्राइबर ने पूछा था उसे बाई करना चाहिए या नहीं और मैंने उनको कहा था कोल इंडिया 140 के रेंज पे हमेशा आप बाई कर सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। और आप मेरे वीडियोस अगर रेगुलरली देख रहे हैं कोल इंडिया का 140 से 200 के बीच में कितनी बार अप एंड डाउन हुआ है, इसके लिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ 80% शेयर्स जो हैं वो सपोर्ट रेजिस्टेंस में चलते हैं और 140 अगर के रेंज पर अगर आप कोल इंडिया बाई करेंगे वो जितने बार डिविडेंड देता है उसमें ही आपको इतना अच्छा खासा रिटर्न मिल जाएगा। बात करेंगे खादिम के ऊपर, खादिम में करेक्शन आने के बाद क्या अभी इस पर एंटर करना चाहिए या और करेक्शन का वेट करना चाहिए। फिर बात करेंगे एसबीआई बैंक, जो मैं आपको हमेशा सिखा चुका हूं सपोर्ट रेजिस्टेंस क्यों ज़रूरी है। सपोर्ट पे अगर आप बाई कर रहे हैं 52 वीक हाइस के पास आपको बाई नहीं करना, ये भी आप लोगों को सिखाया हुआ है। तो वीडियो रेगुलरली पूरा देखते रहिए, पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलेगा जो आपको शेयर एनालिसिस करने में काफ़ी मदद करेगा। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स पे बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूं। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी ये है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूँ और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूँ। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं यहाँ पे हमेशा मंथली प्रीव्यूज अपडेट करता हूँ। इससे जितने भी मेरे सब्सक्राइबर है अगर वो इन शेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं या ट्रेड कर रहे हैं तो उनको हर महीने इन शेयर्स के सपोर्ट और रेजिस्टेंस अपडेट होते रहते हैं। अगर उन लोगों ने बेल नोटिफिकेशन ऑन किया है तो, तो ज़रूर बेल नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल मत भूलिए। फिर आप मेरी चेकलिस्ट में भी चेक कर सकते हैं, यहाँ पे भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करेंगे आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं, बट उससे पहले आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए जहां पिछले महीने इन चारों शेयर्स का मैंने मंथली प्रीव्यू किया था। बात करेंगे रिलायंस, रिलायंस कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। रिलायंस का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 11 फैब 2022, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 2376.40, सपोर्ट 1 2000, सपोर्ट 2 2200, सपोर्ट 3 2400, रेजिस्टेंस 1 2600, रेजिस्टेंस 2 2800 एंड रेजिस्टेंस 3 3000 का। रिलायंस आज के डेट पे 13 मार्च 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 2399.15 है। सपोर्ट 1 2000, सपोर्ट 2 2200, सपोर्ट 3 2400, रेजिस्टेंस 1 2400, रेजिस्टेंस 2 2600 एंड रेजिस्टेंस 3 है 2800 का। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं two thousand four hundred fifty six rupees forty पैसे और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 2180 रुपीज़ है।
बात करेंगे कोल इंडिया। कोल इंडिया कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। कोल इंडिया का वीडियोस अगर आप मेरे रेगुलरली देख रहे हैं और सिर्फ सपोर्ट और रेजिस्टेंस का ख्याल रख रहे हैं तो आप खुद काउंट ज़रूर करना कि जब से मैंने इसके वीडियो बनाए तब से आपने कितनी बार प्रॉफिट लिया रहेगा अगर आपने सपोर्ट रेजिस्टेंस का ख्याल रखा है तो। कोल इंडिया का मैंने लास्ट टाइम जब वीडियो बनाया था ग्यारह फैब दो हज़ार बाईस, तब इसकी क्लोजिंग हुई थी one sixty six point five zero. Support one one forty का था, सपोर्ट टू वन फिफ्टी का, support three one sixty, resistance one one seventy, resistance two one eighty and resistance three है वन नाइन्टी का। कोल इंडिया आज के डेट पे तेरह मार्च दो हज़ार बाईस इसकी जो क्लोजिंग है one eighty one point seven five है। Support one one fifty, support two one sixty, support three one seventy, resistance one one eighty, resistance two one ninety and resistance three आपका टू हंड्रेड का। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे one ninety seven point seven five है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है वो है वन फोर्टी नाइन रुपीज़। कोल इंडिया अगर आपने वन फिफ्टी के नीचे के रेंज पे बाई किया हुआ है तो आप आराम से इसे होल्ड कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया, कैंडल स्टिक बहुत पॉजिटिव है, बुलिश रिवर्सल की कैटेगरी में आता है तो डेफिनेटली आप इसे होल्ड कर सकते हैं। बट डेफिनेटली 170 का रेजिस्टेंस लेवल याद रखना, जो मैंने पिछले महीने भी दिया था। पिछले महीने का भी अगर आपने वीडियो देखा रहता 170 तक वो टच हुआ था, ऑलमोस्ट हाईएस्ट गया था और उसके बाद वो ऑलमोस्ट फिर से 150 के रेंज में आया। जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, अगर आप शॉर्ट टाइम ट्रेडर हैं तो सपोर्ट रेजिस्टेंस का ख्याल रखिए। एट्टी परसेंट शेयर्स मेरे मंथली प्रीव्यूज अगर आप रेगुलरली देख रहे हैं, आपको मैं इतने सारे वीडियोज़ में प्रूव कर चुका हूँ कि जो शेयर्स हैं वो सपोर्ट रेजिस्टेंस पे चलते हैं। अगर आपने रेजिस्टेंस से नीचे आया, बेच भी दिया और उसके बाद वो वहीं से ऊपर गया, तो भी आपने कितने सारे शेयर में देखा होगा, ठीक है, ऊपर जाने के बाद भी वो सपोर्ट लेवल पे आएंगे, शायद एक महीने के बाद आएंगे या तीन महीने के बाद आएंगे, बट आएंगे ज़रूर। जो मैं आपको हमेशा सिखाता हूँ ट्रेडिंग में आपको patience is also important. Patience rose trade करना ज़रूरी नहीं है, बट पेशेंस के साथ ट्रेड करना बहुत ज़रूरी है, तब भी आपके दस में से आठ ट्रेड पॉजिटिव हो सकते हैं। अब बात करेंगे खादिम के बारे में। खादिम कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। खादिम का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था ग्यारह फैब दो हज़ार बाईस, जब इसकी क्लोजिंग थी two seventy nine point one zero, support one दो सौ पैंतीस, सपोर्ट टू दो सौ साठ, support three two eighty five, resistance one two eighty five, resistance two three hundred ten और रेजिस्टेंस थ्री दिया था थ्री हंड्रेड थर्टी फाइव का। खादिम आज के डेट पे अगर आप देखेंगे तेरह मार्च दो हज़ार बाईस इसकी जो क्लोजिंग है two forty three point six zero है। Support one two hundred, support two two twenty, support three two forty, resistance one two forty, resistance two two sixty, resistance three two eighty का। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे टू नाइन्टी फाइव रुपीज़ है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है triple two point double zero है। जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, खादिम का अगर आप वीडियो देखेंगे, एज पर चार्ज देखेंगे या ऑन टू हंड्रेड डे ई एम ए पे है, तो ये बहुत क्रूशियल होने वाला है ये वीक खादिम के लिए।
बात करेंगे SBI bank. SBI bank company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। SBI बैंक का मैंने लास्ट टाइम जब वीडियो बनाया था 11 फैब 2022, तब इसकी क्लोजिंग हुई थी 529.60। सपोर्ट वन दिया था 400 का, सपोर्ट टू 450 का था, सपोर्ट थ्री 500 का था, रेजिस्टेंस वन जो था आपका, मैं आपको बता दूं यहाँ पे थोड़ा करेक्शन होना है, ये जो रेजिस्टेंस वन है यहाँ पे हो, हो नहीं सकता, बट ठीक है आपके लिए मैं बता देता हूँ। 500 का मैंने रेजिस्टेंस वन दिया था, 550 का रेजिस्टेंस टू दिया था एंड रेजिस्टेंस थ्री मैंने ब्लैंक छोड़ा था। अगर आप देखेंगे तो 550 मैंने resistance one, 600 sorry resistance two and resistance three मैंने ब्लैंक छोड़ा था। SBI बैंक आज के डेट पे 13 मार्च 2022 इसकी जो क्लोजिंग है फोर सेवेंटी रुपीज़ थर्टी फाइव पैसे आया है। सेम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस रहेगा, 400 का पहला सपोर्ट, 450 का दूसरा सपोर्ट, 500 का तीसरा सपोर्ट, बट रेजिस्टेंस वन डेफिनेटली मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए बता दूं ये 500 होगा। रेजिस्टेंस टू है आपका 550 सॉरी 600 एंड रेजिस्टेंस थ्री इस बार मैं आपको अगेन ब्लैंक छोड़ रहा हूं, जो मैंने पिछले बार भी आपके लिए ब्लैंक छोड़ा था। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे इस महीने का फाइव ट्वेंटी एट रुपीज़ है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 425, जो कि ऑलमोस्ट सपोर्ट वन के पास आया। SBI बैंक अगर आप रेगुलरली मेरे वीडियो देख रहे हैं, 500 का सपोर्ट रेजिस्टेंस दिया था, 500 से 550 ही दिया था। 550 लास्ट महीने अगर आप देखेंगे 549 तक गया था और उसके बाद उसने थोड़ा सा रिवर्सल लिया और ऑलमोस्ट सपोर्ट वन के पास आ गया था। तो इसके लिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, हर शेयर आता है, हर शेयर में करेक्शन आएगा, आपके पास पेशेंस लेवल होना चाहिए। शेयर्स अगर रेजिस्टेंस लेवल में है तो एक चीज़ हमेशा याद रखना, बाई नहीं करना है जब तक सपोर्ट पे नहीं आता। आपको मैं इतने सारे वीडियोस बना रहा हूँ, आपने खुद देखा है, तो शेयर कितना भी ऊपर चले जाए अगेन वो सपोर्ट लेवल्स पे आते ज़रूर है। जैसे मैंने बताया, कोई एक महीने में आएगा, कोई तीन महीने में आएगा या फिर छः महीने में आएगा, आएगा ज़रूर, और आपको तभी उसे ग्रैब करना है। अगर आप उसे रेजिस्टेंस लेवल पर लेंगे और उसके बाद उसने रिवर्सल लिया तो डेफिनेटली आप याद रखिए आपका नुकसान होने का चांसेस ज़्यादा है, या तो आपका वेट करने का टाइम बहुत लंबा लग जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूँ सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पे फॉरवर्ड कीजिए ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुँच सके। Thank you so much, have a nice day.